यह एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। यह छोटा सा दिखने वाला camera बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। 720 पिक्सल में रिकॉर्डिंग करता है। इसमें आप मेमोरी कार्ड को भी इंसर्ट कर सकते हैं। रिमोटली किसी भी लोकेशन से आप इसे अपने मोबाइल फ़ोन पर एक्सेस कर सकते हैं। और क्या खासियत है इस छोटे कैमरे की, जानने के लिए आप शुरू से लेकर लास्ट तक हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखें। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आप देख रहे हैं cyber Baba YouTube channel. Okay guys, कुछ इस तरह की बॉक्स पैकेजिंग में आपको मिलता है यह mini camera. बॉक्स कंटेंट को देखें तो यहाँ पर आपको मिलता है एक अडाप्टर, फाइनली आपको मिलता है mini कैम, एक आपको यूएसबी केबल मिल जाती है और कैमरे को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर आपको इजेक्शन पिन और स्क्रू भी मिल जाते हैं। अगर हम चेक करें कैमरे को तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज में आपको यह camera देखने मिलता है। ऊपर साइड यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको एक एलईडी इंडिकेशन देखने मिल जाता है, जिससे आपको यह पता चलता है कि camera अभी ऑन है या नहीं। अगर नीचे साइड हम देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको मिलता है एक micro यूएसबी पोर्ट, जिसके माध्यम से आप इस कैमरे को ऑन कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप पावर बैंक के माध्यम से भी इस कैमरे को ऑन कर सकते हैं। जस्ट साइड से आपको मिल जाता है माइक्रोफोन, तो आपकी ऑडियो भी यहाँ पर वीडियो के साथ साथ रिकॉर्ड होगी। अगर हम बैक एंड पर चेक करें तो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं स्पीकर। स्पीकर के जस्ट साइड में आपको मिल जाता है रीसेट बटन। अगर कैमरे को आप रीसेट करना चाहते हैं तो इजेक्शन पिन के माध्यम से आप इसे रीसेट भी कर सकते हैं। नीचे एक क्यूआर कोड है, इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना होता है कैमरे को कनेक्ट करने के लिए, और यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पर आपको देखने मिल रहे हैं। अगर हम राइट साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है मेमोरी कार्ड के लिए स्लॉट, जहाँ पर आप मैक्सिमम 256 जीबी तक के मेमोरी कार्ड को आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यह तो इस कैमरे का एक बेसिक ओवरव्यू था। अब हम इसकी एक्चुअल क्वालिटी को चेक करेंगे कि इस कीमत पर इस कैमरे को लेना सही है या नहीं। कैमरे को मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए आपको बॉक्स को स्कैन करना होता है। यहाँ पर आपको एक ऐप मिलता है जो कि है वी थ्री एट्टी प्रो। आप अगर एंड्रॉयड यूज़र हैं तो आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप आईफोन में यूज़ करना चाहते हैं तो आप ऐप स्टोर से भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर फाइनली हमने ऐप को डाउनलोड किया है। हम इसे कॉन्फ़िगर करेंगे। कॉन्फ़िगर की बहुत ही बेसिक प्रोसेस है, आपको यूज़र अकाउंट बनाना होता है और उसे कॉन्फ़िगर करना होता है। अब हम फाइनली इस कैम को अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करेंगे। तो जैसे ही आप इस ऐप को कॉन्फ़िगर करेंगे तो आपके सामने एक स्कैनर आता है। अब इस स्कैनर के माध्यम से आपको कैमरे के पीछे लगा क्यूआर कोड स्कैन करना होता है। यहाँ पर आप देखेंगे हमने कुछ इस तरह से इस क्यूआर कोड को स्कैन किया है। यूज़र नेम और पासवर्ड भी आपको कैमरे के पीछे ही मिलता है। यहाँ पर जो स्टिकर इंस्टॉल है यही हमारा यूज़र नेम होता है और पासवर्ड जो हमारा होता है वह नील होता है। फाइनली यहाँ पर हमने कैमरे को सेटअप किया है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं।
अगर आप चाहें तो आप इस कैमरे के माध्यम से टू way कन्वर्जन भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने घर में इस कैमरे को इंस्टॉल किया है, आपके घर में कोई आया या फिर आपने जहां पर भी इसे इंस्टॉल किया वहां पर आपको मूवमेंट दिखी, तो आप अपने मोबाइल के द्वारा वॉइस कमांड भी यहाँ पर दे सकते हैं। माइक भी यहाँ पर आपको मिलता है। अगर आप चाहें मल्टीपल कैमरे को यूज़ करना, जैसा कि आपने थंबनेल में चेक किया कि वहाँ पर हमने फोर कैमरे आपको दिखाए हैं, तो इसी तरह से अगर आप चाहें तो आप वन टू थ्री फोर और आगे भी कैमरे इस मोबाइल ऐप से कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए वीडियो की जो क्वालिटी है, अगर ऑनेस्टली हम बात करें तो यहाँ पर आपको जो क्वालिटी मिलती है वह बहुत ही बेहतरीन है इस बजट सेगमेंट में। अगर आगे हम और हैवी कैमरे की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर टेन एटी पिक्सल और आगे एडवांस क्वालिटी मिलती है, बट इस बजट सेगमेंट में आपको 720 पिक्सल के हिसाब से बहुत ही परफेक्ट क्वालिटी मिलती है। आप यहाँ पर लाइव चेक कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक एक ऑब्जेक्ट क्लियर दिखाई दे रहा है। अगर आप चाहें तो आप इसे मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको मोबाइल फ़ोन से इसे कनेक्ट नहीं करना है तो डायरेक्टली आप मेमोरी कार्ड को यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं, तो जो भी रिकॉर्डिंग होगी वह आपके मेमोरी कार्ड में होगी। मोबाइल के पावर बैंक से भी इस कैमरे को आप ऑपरेट कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कार, बस या फिर किसी व्हीकल में इसे इंस्टॉल करना, या फिर आप आउटडोर में इसे यूज़ करना चाहते हैं, या फिर टेम्प्रेरी पर्पस से आप इसे यूज़ करना चाहते हैं, तो आप पावर बैंक से भी इसे ऑपरेट कर सकते हैं। अब हम फाइनली इस कैमरे के प्राइस की बात कर लेते हैं। तो अभी रिसेंटली जब मैंने इस कैमरे को परचेज़ किया तो हमें जो इसका प्राइस मिला वह था नौ सौ निन्यानवे रुपये अमेज़ॉन पर। बट देखिए प्राइस में फ्लक्चुएशन होता रहता है क्योंकि नए नए सेलर्स आते हैं, वह अपने रेट पर इसे सेल करते हैं। तो हो सकता है तो आपको बारह सौ रुपये का यह camera मिले, हो सकता है कि आपको नौ सौ रुपये में भी मिले। बट इसका जो बेस्ट बाइंग लिंक है वह मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो एक बार वहां पर जाकर भी आप चेक करें। सो फ्रेंड, फिलहाल के लिए इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर new हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyber Baba.